नमस्कार, ANB NEWS देख रहे तमाम दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मनप्रीत कौर। इस वक्त के स्पेशल बुलेटिन में आप देख रहे हैं अपनू उत्तराखंड। शुरुआत करेंगे इस वक्त की अहम खबरों से। उत्तराखंड के सी एम पुष्कर सिंह धामी ने विश्वकर्मा जयंती पर समस्त प्रदेशवासियों को सकल सृष्टि के कर्ता, निर्माण एवं सृजन के देवता विश्वकर्मा की जयंती पर ट्वीट कर प्रदेशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। साथ साथ ही कहा कि राष्ट्र निर्माण में समर्पित सभी शिल्पकारों और रचनाकारों पर भगवान विश्वकर्मा की कृपा सदैव बनी रहे, ऐसी कामना करता हूं। बढ़ते हैं अगली खबरों की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के अवसर पर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने परेड ग्राउंड में स्वच्छता लीग मैराथन को हरी झंडी दिखाई। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि मोदी जी ने प्रधानमंत्री के रूप में काम करते हुए देश को अनेकों उपलब्धियां दी हैं। आज पूरे विश्व में भारत का मान सम्मान पहचान हर दिशा बढ़ी है।
आज तीसरे आज पांचवें नंबर की अर्थव्यवस्था बन गया है और अगले आने वाले चार सालों में भारत विश्व का तीसरी सबसे बढ़ती अर्थव्यवस्था बन जाएगा। और दो हज़ार सैंतालीस तक का जो उन्होंने संकल्प लिया है कि भारत दुनिया का नेतृत्व करने वाला भारत बनेगा, भारत जगत गुरु भारत बनेगा, भारत दुनिया को दिशा देने वाला भारत बनेगा, भारत दुनिया को रास्ता दिखाने वाला भारत बनेगा। ऐसे भारत का निर्माण करने का काम महान शिल्पी के रूप में आज विश्वकर्मा जी की भी जयंती है। इस अवसर पर आज कहीं न कहीं भगवान विश्वकर्मा जी को भी हम प्रणाम करते हैं कि उन्होंने आज आधुनिक भारत के विश्वकर्मा के रूप में हमें आधुनिक प्रधानमंत्री मोदी जी के रूप में एक ऐसा मनीषी दिया है जो भारत को एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाने की दिशा में काम कर रहा है। मैं आज आप सबको अपनी ओर से बहुत शुभकामनाएं देते हुए और आप सबकी तरफ से आदरणीय प्रधानमंत्री जी को दीर्घायु होने का, भगवान उनको स्वस्थ रखे और लंबे समय तक उनका नेतृत्व हमारे देश को प्रदान होता रहे, यही शुभकामना करते हुए मैं आप सबका भी धन्यवाद करते हुए अपनी वाणी को।
जन्मदिन के अवसर पर आज नगर निगम ने राजधानी देहरादून स्थित परेड ग्राउंड में मैदान में मैराथन दौड़ का आयोजन किया, जहां मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शिरकत की। कार्यक्रम की शुरुआत में जहां मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने समस्त युवाओं को स्वास्थ्य के प्रति मोटिवेट किया, वहीं प्रधानमंत्री के द्वारा किए गए कार्यों की भी गिनवाई।
जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मैराथन का आयोजन किया गया, किस तरह से आप देखते हैं मैसेज आपका?
देखिए, यहाँ उत्तराखंड के नौजवानों में, युवाओं में, उत्तराखंड के जनमानस में, मातृशक्ति में, हमारे बड़े बुजुर्गों में, सभी को, सभी में प्रधानमंत्री जी को लेकर एक विशेष प्रकार का उनसे स्नेह है, विशेष प्रेम है, अपनापन है। उत्तराखंड के लोग उनको अपना मानते हैं और वह भी उत्तराखंड के साथ अपना विशेष रिश्ता कर्म और मर्म का मानते हैं और उन्होंने अनेक अवसरों पर कहा है। इसलिए उत्तराखंड के लोगों में आज उनके जन्म दिवस पर एक विशेष प्रकार का उत्साह है, एक विशेष प्रकार का स्वमेव स्वस्फूर्त लोगों में जोश है और लोग प्रातःकाल से ही सड़कों पर निकले हुए हैं और उनकी लंबी आयु की, दीर्घायु होने की कामना कर रहे हैं। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि भगवान बाबा बद्री विशाल, भगवान बाबा केदारनाथ जी, सभी देवी देवता उन पर अपना आशीष बनाए रखें और उनको दीर्घायु करें, शतायु करें, उनको स्वस्थ रखें और लंबे समय तक भारत का वो नेतृत्व करें और उनके नेतृत्व में भारत विश्वगुरु भारत बने, भारत जगत गुरु भारत बने, भारत दुनिया का नेतृत्व करने वाला भारत बने।
मोदी जी का जन्मदिन धूमधाम से पूरे उत्तराखंड में मनाया जा रहा है।
आज माननीय प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन है। कल हमारे माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी का जन्मदिन भी सेवा सप्ताह के रूप में मनाया गया। आज प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन स्वच्छता का संदेश देने के लिए आज युवाओं को सड़कों में दौड़ने के साथ साथ उनको सुबह सुबह आशीर्वाद देने के लिए, उनको शुभकामनाएं देने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी स्वस्थ रहें और हमारे देश का और प्रदेश का मार्गदर्शन करते रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ नगर निगम ने भी ये दौड़ का आयोजन किया है और स्वच्छता का संदेश देने के साथ साथ हमारा शहर स्वच्छ सुंदर दून बने, स्वच्छ दून सुंदर दून बने। इसके साथ साथ जो हमारे युवा साथी यहाँ दौड़े हैं, निश्चित रूप से युवाओं जो है देश का जो है मार्गदर्शन भी करते हैं और दिशा देने का काम भी युवा शक्ति करेगी, क्योंकि हमारे जो मुख्यमंत्री हैं वो भी युवा हैं, लगातार युवाओं का जो है उत्साहवर्धन भी करते हैं और सब।
बढ़ते हैं अगली खबरों की तरफ। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन है, जिसको लेकर एक तरफ बीजेपी कार्यकर्ता प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर उनकी लंबी उम्र की कामना कर पूजा अर्चना कर रहे हैं, साथ ही कई कार्यक्रम भी किए जा रहे हैं। विपक्षी पार्टी कांग्रेस आज के दिन को बेरोजगारी दिवस के रूप में मना रही है। आपको बता दूं कि कांग्रेस ने देहरादून में कांग्रेस भवन में पकौड़े तले और ये संदेश देने की कोशिश की, जब से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने हैं बेरोजगारी अपनी चरम सीमा पर पहुंच चुकी है। युवाओं के पास रोजगार नहीं है, मजबूरन युवाओं को पकौड़े बेचने पड़ रहे हैं।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जन्मदिन है और आपको पता है कि जब दो हज़ार चौदह में नरेंद्र मोदी जी सरकार में आए और इस देश के प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने युवाओं से रोजगार को लेकर ऐसे ऐसे वादे किए थे कि हर वर्ष दो हज़ार रोजगार देंगे और और भी कई वादे इस देश के युवाओं से किए, लेकिन जब सत्ता में आए उसके बाद वो बेरोजगारों से किए वादे भूल गए। और जब उनसे बेरोजगारी को लेकर पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि पकौड़े तलकर भी युवा रोजगार कर सकते हैं। आखिर हम ये जानना चाहते हैं कि इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों से डिग्री लेने के बाद युवा क्यों पकौड़े तले? क्या देश में पर्याप्त नौकरी उनके जो शिक्षा क्वालिफिकेशन है उसके आधार पर नहीं मिल सकती? तो इसी के विरोध में आज हम प्रदर्शन कर रहे हैं कि कैसे बेरोजगार युवाओं को देश के प्रधानमंत्री पकौड़े तलने के लिए कह रहे हैं।
ठीक है।
यूथ कांग्रेस जिला अध्यक्ष देहरादून। आज हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं पकौड़े तलने का। जिस तरीके से बेरोजगारी फैली पड़ी है पूरे प्रदेश में नहीं देश में भी बेरोजगारी का आलम है, तो उसके विरोध में मोदी जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में हमने आज पकौड़े तलने का एक कार्यक्रम विरोध के रूप में दर्ज कराने की करा है। और हम चाहते हैं कि आप लोग भी ऐसी पकौड़ा, जूता तल पॉलिश करने का का, काम करें, क्योंकि मोदी जी की बस की तो है नहीं नौकरी देना। दो करोड़ नौकरियों का जुमला वो दे के चले गए, लेकिन आज तक युवा बेरोजगार घर में बैठे हुए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन को कांग्रेस ने बेरोजगार दिवस के रूप में मना रही है। उत्तराखंड कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष संगठन मथुरा दत्त जोशी ने भारतीय जनता पार्टी द्वारा पीएम मोदी के जन्मदिन पर रक्तदान शिविर आयोजित किए जा रहे हैं, अन्य कार्यक्रमों पर कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा कि देश में पीएम मोदी के कार्यकाल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी बढ़ी है। कांग्रेस उपाध्यक्ष ने कहा कि पीएम मोदी के जन्मदिन को युवा बेरोजगार दिवस के रूप में मनाते हैं। वहीं कांग्रेस के इस कटाक्ष पर कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत ने कहा कि पिछले सत्तर सालों के दौरान कांग्रेस ने क्या किया है यह सबको पता है। उन्होंने सभी से शैक्षिक रक्तदान में सहयोग करने की अपील की है।
भारतीय जनता पार्टी का तो <clears throat> अपना काम है, क्योंकि मोदी जी का जन्मदिन है आज। मोदी जी के जन्मदिन को देश का नौजवान बेरोजगार दिवस के नाम पर मनाता है। और आप सबको मालूम है कि जितनी बेरोजगारी मोदी जी के कार्यकाल में हुई है या बढ़ी है, इतनी भारत के इतिहास में कभी ऐसी बेरोजगारी नहीं रही। आज नौजवान मोदी जी कहते हैं कि पकौड़ा तलने की बात करते हैं, और नौ जो पढ़ा लिखा नौजवान है उससे नाली के गैस के गैस नाली की गैस से चाय बनाने की बात करते हैं। देश का प्रधानमंत्री अगर ऐसी बात करे तो निश्चित रूप से उससे यहाँ का नौजवान के हितों में विपरीत प्रभाव पड़ेगा और सारा नौजवान बेरोजगार पड़ा है। इसलिए हम आज इसको बेरोजगारी दिवस के रूप में मनाते हैं। लोग जश्न मनाए वो ठीक बात है, लेकिन आज देश का नौजवान मोदी जी से तंग आकर, मोदी जी की नीतियों से तंग आकर उनके जन्मदिन को बेरोजगार दिवस के रूप में मनाएगा।
सर, शिक्षा शिक्षा विभाग में आउटसोर्स के।
कि केंद्र सरकार इसको फंड देने के लिए तैयार है।
और देखें देखें आपने बी आर सी सी आर सी से लेके और पच्चीस सौ फोर्थ क्लास के पद भी जो है उसकी विज्ञप्ति जारी हो गई है और बहुत जल्दी सबका जो है एग्ज़ाम से लेके परीक्षाओं से लेके और आउटसोर्स के जैसे भी पद होंगे वो सबकी विज्ञप्ति जारी हो जाएगी।
दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव से पहले नैनीताल लोकसभा सीट कांग्रेस का गढ़ रही है। राज्य गठन के समय भी एन डी तिवारी यहां से सांसद थे, तो वहीं अब आगामी दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में इस सीट से स्वर, स्वर्गीय एन डी तिवारी के परिवार से चुनाव को लेकर दावेदारी के सुर उठ रहे हैं, जिसको लेकर अब नैनीताल लोकसभा सीट पर कांग्रेस में सियासत गर्मा गई है। नैनीताल लोकसभा सीट पर कांग्रेस के दिग्गज नेता, पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व सांसद स्वर्गीय एन डी तिवारी के परिवार से दावेदारी के सुर उठे हैं। परिवार के लोगों ने कहा कि इस सीट पर एन डी तिवारी सांसद रहे हैं, उनके परिवार से ही किसी को टिकट मिलना चाहिए। इधर एन डी तिवारी के रिश्तेदार उनके भतीजे कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता दीपक बलूटिया ने भी खुलकर इस सीट में से अपनी मजबूत दावेदारी पेश कर दी है।
देखिए, तिवारी जी जन नेता थे, उन्होंने जनता का विकास किया और आज भी तिवारी जी को चाहने वाले इस पूरे प्रदेश में और ख़ास तौर से नैनीताल उधम सिंह नगर लोकसभा सीट में हर घर में है और निश्चित तौर पे इसका लाभ कांग्रेस को जरूर मिलेगा, क्योंकि लोगों में सिर्फ इस बात से ही उत्साह है कि भाई तिवारी जी के परिवार से यदि कोई आगे आता है तो सिर्फ इसी बात से वो उत्साहित हैं। राजनीति में तिवारी जी ही मुझे लेके आए थे जब मैं जिलाध्यक्ष यूथ कांग्रेस का बना था निन्यानवे में, और उससे पहले तिरानवे में मैं जिला यूथ कांग्रेस का जिला सचिव था। उनके सानिध्य में उनके साथ काफ़ी काम देखे, उनके काम करने की शैली देखी। यदि एक ऐसे कार्यकर्ता जो तीस साल से निष्ठा के साथ कांग्रेस में सेवा दे रहा है, यदि मौका मिलता है तो मैं उनका आभार व्यक्त करूंगा और निश्चित तौर पे जो तिवारी जी के सपने हैं उस उनको पूरा करने के लिए काम करेंगे।
कितनी प्रबल दावेदारी आप मानते हैं अपनी नैनीताल लोकसभा सीट से कांग्रेस की तरफ से?
जैसा कि हमारे माननीय अध्यक्ष जी श्री करण मेहरा जी ने बताया कि सर्वे जारी है।
देखिए, दीपक बलूटिया अपने आप में एक शख्सियत रहे हैं, आदरणीय तिवारी जी के परिवार से आते हैं, उनके भतीजे हैं और इसके साथ ही एक बहुत ही कुशल राजनीतिज्ञ हैं, एक शिक्षाविद हैं और बहुत कुशल, आप भले वो कोरोना काल का समय रहा हो जहां उन्होंने लोगों की मदद करी है, एक शिक्षित नेता हैं जिनके पास इस प्रदेश के लिए एक विज़न है जिससे उस प्रदेश को आगे लेके जा सकते हैं। और आज को ये नैनीताल सीट हमेशा उपेक्षा से भरी रही है, भले यहाँ से कोई भी जीता है। तिवारी जी के बाद कोई भी एक ऐसा नेता नहीं आया उनकी सोच का जो उनकी सोच को आगे लेके जा सके। तो आज मुझे ये लगता है कि दीपक बलूटिया अपने आप में एक बहुत अच्छे नेता है, कुशल राजनीतिज्ञ हैं, एक शिक्षाविद हैं और उनकी अगर उनको पार्टी टिकट देती है तो उनके संरक्षण में ये ये स्पेशली ये जो नैनीताल उधम सिंह नगर सीट है इसका बहु बहुउद्देशीय विकास होगा।
मान्यवर, मैं एक सामान्य वोटर के नाते मैं बताऊं आपको, अगर यहां पर कांग्रेस को अगर जिंदा होना है, विशेषकर कुमाऊं के अंदर मैं आपको बता दूं, कांग्रेस को जिंदा होना तराई और भावर में और पहाड़ में, तो उनको तिवारी जी के परिवार को आगे लाना पड़ेगा। और आपने पूछा दीपक बलूटिया जी, दीपक बलूटिया जी एक निर्विवाद नेता हैं कांग्रेस के और अच्छी छवि के हैं, एक शिक्षक हैं और वो एक अच्छे व्यक्ति हैं, अच्छे व्यक्तित्व के व्यक्ति हैं। अगर कांग्रेस उन पे दाव खेलती है तो ये दाव कांग्रेस का सफल होगा, ये मैं आम वोटर के नाते कह रहा हूँ। बिल्कुल देखिए, पहाड़ तराई का तो मतलब ही नहीं है, संगठन काशीपुर से लेके कांग्रेस का भीमताल तक है। प्रोजेक्ट कौन करता है? संगठन करता है। अब आपको मैं एक उदाहरण देता हूं, पिछले चुनाव में आदरणीय लोकसभा के सांसद यहाँ से जो केंद्रीय मंत्री हैं वर्तमान में, बड़े भाई आदरणीय अजय भट्ट जी, वो रानीखेत से आए, उनको तो यहाँ कोई जानता नहीं था, वो जीत गए। तो संगठन पे निर्भर करता है। और दीपक बलूटिया जी निर्विवाद व्यक्ति हैं और उन्होंने, जहां तक मैं सुन।
विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर आज पीएम विश्वकर्मा योजना का आगाज देहरादून से भी किया गया। इस मौके पर भारत सरकार में पंचायती राज्य मंत्री कपिल मानेश्वर पाटिल बतौर अतिथि मौजूद रहे। इस कार्यक्रम की शुरुआत देश भर में एक साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की। कार्यक्रम की लॉन्चिंग देहरादून समेत देश के सत्तर स्थान पर की गई। देहरादून में लॉन्चिंग कार्यक्रम के मौके पर आठ सौ कारीगर मौजूद रहे। लॉन्चिंग कार्यक्रम के अतिथि तथा भारत सरकार में केंद्रीय पंचायती राज्य मंत्री मानेश्वर पाटिल ने इस मौके पर कहा कि देश के प्रधानमंत्री का सपना है कि सभी कारीगरों और श्रमिकों को कुशल बनाया जाए ताकि इनके जीवन में खुशहाली आए। उन्होंने कहा कि सरकार ने सिर्फ इन्हें टटकलियां मुहैया करा रही हैं, बल्कि फ्री ट्रेनिंग और ट्रेनिंग के दौरान भी कारीगरों को मेहनताना भी दे रही है। इसके साथ ही कम ब्याज दर पर ये कारीगर बैंक से बिना किसी गारंटी के लोन ले सकते हैं और अपने कामकाज को बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। सरकार की कोशिश है कि हर कारीगर कुशल हो और समय के साथ कदम से कदम मिलाकर चल सके।
विश्वकर्मा के जयंती के अवसर पर आज पीएम विश्वकर्मा योजना का लॉन्चिंग प्रधानमंत्री जी के हाथों से हो रहा है। सबसे पहले तो मैं भगवान विश्वकर्मा की जयंती पर शुभकामनाएं देता हूं और तमाम देशवासियों के तरफ से हमारे देश के जननायक, विश्व के नेता, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। आज ये योजना का जो शुभारंभ हो रहा है, इस योजना के माध्यम से हमारे देश में जो परंपरागत अठारह प्रकार के काम करने वाले लोग थे, जो विरासत में जिनको ये काम मिलता था, गुरु शिष्य परंपरा से जो काम मिलता था, दादाजी से पिताजी को, पिताजी से बेटे को, उनको रोजगार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता था, रोजगार खोजना नहीं पड़ता था, कि उनके घर में ही जो दादाजी काम करते थे वो पिताजी करते थे, जो पिताजी करते थे वो बेटा करता था। लेकिन कहीं ना कहीं इनकी तरफ ध्यान नहीं दिया गया था। अभी आज के दिन प्रधानमंत्री जी ने उनके ऊपर फोकस किया है और ये परंपरागत जो व्यवसाय है, ये व्यवसाय को मुख्य धारा में हमारे भाई बहनों को लाने के लिए ये पीएम विश्वकर्मा योजना का आज लॉन्चिंग किया है। इस योजना के माध्यम से निश्चित तौर पर भारत भारत के अर्थव्यवस्था के ऊपर इसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा। और जो हमारे प्रधानमंत्री जी की सोच है कि आज हम दसवें से पांचवें पायदान पर आर्थिक व्यवस्था में अर्थव्यवस्था में आए हैं और निश्चित तौर पर हमें तीन नंबर पे लाने के लिए हमारे ये सारी जो विश्वकर्मा भाई बहन है इनका भी योगदान निश्चित तौर पर होगा, ऐसा मैं कहूँगा तो गलत नहीं होगा। प्रधानमंत्री जी ने अभी भाषण में कहा है कि ये जो औजार रहेंगे ये पूरे मेड इन इंडिया रहेंगे, मतलब हमारे भारत में बने हुए चीज़ों को प्रधानमंत्री किस तरह से प्रेजेंट करते हैं, ये इसका एक उत्तम नमूना है। और निश्चित तौर पर इसके जो अठारह लोग हमारे हैं इनको जो रोजगार मिलेगा।
बढ़ते हैं अगली खबरों की तरफ। हल्द्वानी पहुंचे उत्तराखंड के दुग्ध एवं कौशल विकास मंत्री सौरभ बहुगुणा ने तीन पानी क्षेत्र में दुग्ध विभाग के निदेशालय की भूमि पूजन और सेंट्रल लैब का शिलान्यास किया। इस दौरान मंत्री सौरभ बहुगुणा ने बताया कि राज्य योजना के द्वारा पांच करोड़ से डेयरी निदेशालय भवन और राष्ट्रीय डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड योजना से सेंट्रल लैब खोली जानी है, जिसका फायदा राज्य के दुग्ध उत्पादकों को, उपभोक्ताओं और कर्मचारियों को होगा। राज्य में दूध की उत्पादकता बढ़ने के लिए सरकार निरंतर प्रयास कर रही है। पहली बार ऐसा हुआ है कि सरकार ने एक साल में दुग्ध उत्पादकों का बारह रुपए तक मूल्य बढ़ाया। वहीं लंपी वायरस के फैलने पर मंत्री सौरभ बहुगुणा ने कहा कि सरकार पूरी तत्परता से किसानों के जानवरों के इलाज के लिए काम कर रही है। इस बार लंपी वायरस का प्रभाव पर्वतीय जिलों में देखा जा रहा है, जिसके लिए सरकार प्रभावी तरीके से नियंत्रण और टीकाकरण करने का प्रयास कर रही है।
था और पूरे नॉर्थ इंडिया में भारत सरकार ने उत्तराखंड सरकार को सराहना करी थी जिस तरीके से हमने लंपी को रोका था। इस बार भी हमने लगातार वैक्सीनेशन हमारे चल रहे हैं। लगभग लगभग दो हज़ार तेईस चौबीस में ही अगर आप देखेंगे तो हम ग्यारह लाख जानवरों के आसपास का वैक्सीनेशन कर चुके हैं। सात सौ अट्ठानवे जानवरों के, जो मेरे पास कल तक की फिगर थी, सात सौ अट्ठानवे जानवरों की जो है मृत्यु हुई है लंपी से। हमारा रिकवरी दर लगभग लगभग सत्तानवे परसेंट का है, मृत्यु दर तीन परसेंट का है। कोशिश लगातार जारी है कि जल्द से जल्द वैक्सीनेशन होता रहे। जितना वैक्सीनेशन हो जाएगा, कोविड की तरह ये बीमारी है, आपको मालूम है बहुत जल्दी फैलती है, मक्खी से फैल रही है या टिक से फैल रही है, कम्युनिकेबल डिजीज़ है। तो पूरी कोशिश में है विभाग कि इसको फैलने ना दिया जाए। और इस बार जो ज़्यादा हमको प्रकोप दिखा है लंपी का, वो पर्वतीय क्षेत्रों में ज़्यादा दिखा है, ना कि हमारे तराई डिस्ट्रिक्ट्स में। तो पूरी कोशिश है कि इसको कंट्रोल किया जाए।
Sir dairy.
खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबरों की तरफ। केंद्र सरकार ने देश भर में आयुष्मान भव अभियान शुरू किया जा रहा है। हरिद्वार जिले में भी आयुष्मान भव अभियान के तहत स्वास्थ्य शिविर लगाए जाएंगे। स्वास्थ्य शिविरों में एम्स और ऋषिकेश जैसे बड़े अस्पतालों के स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की टीमों के साथ जिले के सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर भी शिविर में मौजूद रहेंगे। शिविर में कैंसर, टी बी और डायबिटीज जैसी सभी बड़ी बीमारियों की जाँच और उपचार किया जाएगा। जिला अधिकारी धीराज सिंह ने प्रेस वार्ता कर बताया कि चार चरणों में आयुष्मान भव अभियान के तहत चार सप्ताह तक अलग अलग स्वास्थ्य शिविर लगाए जाएंगे। शिविरों में आने वाले लोगों की स्वास्थ्य जांच की जाएगी, साथ ही गंभीर बीमारियों के प्रति जागरूक किया जाएगा और छूटे हुए लोगों के अटल आयुष्मान कार्ड भी बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
इसमें पहले वीक में जो नॉन कम्युनिकेबल कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ हैं उसके बाद बारे में एक अवेयरनेस प्रोग्राम और जगह जगह पे <clears throat> लोगों की जांच की जाएगी। और दूसरे वीक में जो कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं, आपका टी बी हो गया, लेप्रोसी का हो गया, इनके बारे में अवेयरनेस प्रोग्राम हमारे चलेंगे पूरे जनपद में और लोगों की लोगों का चेकअप वगैरह भी हम लोग कराएंगे। थर्ड वीक में एम सी एच का प्रोग्राम होगा जो मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ पर आपका आधारित होगा। और चौथे वीक में आर बी एस के के प्रोग्राम होंगे जो इम्यूनाइजेशन पे जिन पर फोकस होगा। इसके अलावा पूरे जनपद में जितने भी हमारे हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स हैं, जो लगभग एक सौ चौबीस के करीब इनकी संख्या है, इन एक सौ चौबीस जो हमारे हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स हैं तो उनका रोस्टर हम लोगों ने इस हिसाब से बनाया है कि एक हेल्थ और वेलनेस सेंटर तीन ग्राम सभाओं को कवर करे।
बढ़ते हैं अगली खबरों की तरफ। मस्कुलर बॉडी और हवा में कई फीट लंबी छलांग, ये सीन अक्सर आपकी फिल्मों में देखे होंगे। इस सीन को देखकर आपके मन में भी कुछ उठता होगा, कुछ ऐसा करने का की इच्छा कुलांचे मारती होंगी, मगर इसकी कठिन तैयारी, प्रैक्टिस और फिटनेस के लिए की जाने वाली कोशिशें देखकर अधिकतर लोग इसके पीछे इससे पीछे हट जाते हैं। मगर उत्तराखंड का एक युवा आजकल अपने कुछ ऐसी ही स्टंट के लिए सुर्खियों में है। देवभूमि उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिला के अंतर्गत क्षेत्र में चमन वर्मा का जबरदस्त स्टंट वाला वीडियो इन दिनों मीडिया में जबरदस्त चर्चा में है। हवा में करतब दिखाते हुए ऊंची छलांगों के इस वीडियो ने उनको सुर्खियों में ला दिया है। मीडिया में उनके प्रशंसक इस प्रयास की काफी सराहना कर रहे हैं। चमन वर्मा से बीते दिनों अनिल सही के नेतृत्व में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बात की। पुष्कर सिंह धामी ने चमन वर्मा से कहा कि हम आपकी हर तरह से सहायता करेंगे, बस आप इसी लगन से कार्य करते रहें।
पासी का रहने वाला है और कल हम उनके घर पर गए थे और माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी उस पर संज्ञान लिया है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वयं चमन वर्मा से बात की और सांसद जी ने भी बात की है उनसे और माननीय मुख्यमंत्री जी ने पूरा हर संभव मदद का उनको आश्वासन दिया है और जल्दी हम उनको देहरादून और केंद्रीय खेल मंत्री से भी अजय टमटा जी ने बात की है। हम दिल्ली और देहरादून जल्दी उनको ले जाके उनको हर यथासंभव जो मदद हमारी सरकार कर सकती है, उत्तराखंड की सरकार, उसको करने का भरोसा दिलाया है।
राष्ट्रीय राजमार्ग टनकपुर हाईवे पर और शहर के चौराहों पर भारी मात्रा में आवारा गोवंश पशुओं का झंडू झुंड मंडराता रहता है। अक्सर भी सड़क पर आवारा गोवंश पशु बैठे रहते हैं। ऐसे में वहां से गुजर रहे वाहन चालकों के साथ सड़क दुर्घटना होने की संभावना बनी रहती है। वह आवारा गोवंश पशुओं को गंभीर रूप से चोटिल होने की संभावना बनी रहती है। ऐसे में आवारा गोवंश पशुओं और आमजन मानस को सड़क दुर्घटनाओं से बचाए जाने हेतु पुलिस अधीक्षक देवेंद्र पिंचा चंपावत के निर्देशों के अनुपालन में टनकपुर बनबसा हाईवे पर चौराहों पर घूम रहे आवारा गोवंश पशुओं के गले में रेडियम रिफ्लेक्टर लगाने का कार्य किया गया है।
जैसा कि हम सभी देखते हैं कि हमारे टनकपुर बनबसा क्षेत्र में खासकर हाईवे पे बहुत सारे पशु घूमते रहते हैं, तो उनकी वजह से खासकर रात के समय में दुर्घटनाएं होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो उसको देखते हुए हमको नरेंद्र लटवाल जी हैं जो वरिष्ठ समाज सेवी हैं चंपावत जिले के, उनके द्वारा कुछ रिफ्लेक्टर प्रदान किए गए थे। तो उनकी टीम और पुलिस टीम के द्वारा आज हाईवे पे जो आवारा पशु घूम रहे थे उनको गले में ये रेडियम रिफ्लेक्टर बांधे गए हैं, जिससे कि वो रात को चमक सके और जो लोग ड्राइव कर रहे हैं उनको सचेत, उनको एक इंडिकेशन मिल जाए कि आगे जानवर है और होने वाले एक्सीडेंट को कम किया जा सके।
हल्द्वानी में खराब सड़कों और अघोषित बिजली कटौती को लेकर कांग्रेस विधायक सुमित और शहर अध्यक्ष गोविंद बिष्ट के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने आज हल्द्वानी के एस डी एम परितोष वर्मा के माध्यम से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को ज्ञापन दिया है। इस दौरान कांग्रेस विधायक सुमित ने पत्रकारों से बातचीत में कहा, लंबे समय से हल्द्वानी की सड़कें खराब है, जिससे आए दिन सड़क हादसे हो रहे हैं और कुछ लोगों की जान भी गई है। तो वहीं लगातार अघोषित बिजली कटौती से भी जनता परेशान है। ऐसे में उन्होंने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से दोनों ही मामले में संज्ञान लेने की अपील की है, ताकि जल्द से जल्द दोनों ही महत्वपूर्ण विषयों का समाधान किया जा सके। उन्होंने कहा कि हल्द्वानी महानगर है, ऐसे में यहाँ की सड़कें अच्छी होनी चाहिए और बिजली कटौती पर नियंत्रण होना बेहद जरूरी है, जिससे व्यापार से लेकर आम आदमी पार्टी को आम आदमी को राहत मिल सके।
परिवारों के चिराग मिट गए गड्ढों की वजह से। गड्ढा युक्त सड़कें हैं, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है, कोई ऐसी विधानसभा नहीं है इस पूरे प्रदेश की जो सड़कों की बदहाली है। इसके लिए जिम्मेदार ये झूठा नारा देने वाली डबल इंजन सरकार। सोचिए दर्द उन माँ बाप का जिनसे हम मिलके आए, जिनके जवान बच्चे। सोचिए उस पति का दर्द जिसकी पत्नी की मृत्यु हो गई और एक महीने बाद उस गम में उसकी भी मृत्यु हो गई। ये सरकार एक खूनी सरकार बन चुकी है और अर्थव्यवस्था को डुबो दिया, रोजगार को डुबो दिया, अग्निवीर बना दिए, वी I P कौन था आज तक नहीं पता लगा, हाकम सिंह के हाकिम कौन है ये नहीं बताती और कहती है सबका साथ सबका विकास। ये विनाशकारी सरकार जो है, इसके खिलाफ कांग्रेस पार्टी सड़क से सदन तक मजबूत आंदोलन करने के लिए तैयार है। और मुख्यमंत्री जी घोषणा करते हैं पांच करोड़ रुपए हम आवंटित कर रहे हैं गड्ढा मुक्त करने के लिए। पी डब्ल्यू डी मंत्री कहते हैं गड्ढा ऐप आ गई है सड़कों की। अरे जिनके घर मृत्यु हुई है, क्या मुख्यमंत्री जी और लोक निर्माण मंत्री जी वहां जाके गड्ढा ऐप दिखाने का प्रयास कर देंगे? मेरा प्रश्न।
इसी बीच इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आपसे साझा करने जा रहे हैं। देहरादून आवासीय कॉलोनी ए टी एस सशस्त्र धारा रोड पर विवाद। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी, पानी की बोरिंग लगाने पर हुआ विवाद। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। इस वक्त की बड़ी जानकारी, मामला पहुंचा थाना रायपुर। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आपसे साझा कर रहे हैं। इस वक्त की बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। देहरादून की प्रतिष्ठित कॉलोनी में आता है ए टी एस। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। बूढ़े बुजुर्ग रिटायर्ड अधिकारी की कॉलोनी है ए टी एस। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। देहरादून से है आवासीय कॉलोनी ए टी एस सशस्त्र धारा रोड पर विवाद। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी, पानी की बोरिंग लगाने पर हुआ विवाद। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। इस वक्त की बड़ी जानकारी आपसे साझा करें। मामला पहुंचा थाना रायपुर। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। देहरादून की प्रतिष्ठित कॉलोनी में आता है ए टी एस। फिलहाल मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए A N B news. नमस्कार।